हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel education person पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फिर हाजिर हो गए हैं आपके सामने मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर के, जो कि आपके Indian History, जो हमारा bhartiya Itihash के महाजनपद काल से रिलेटेड क्वेश्चन रहने वाले हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको महाजनपद काल से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन सभी क्वेश्चन को आज की इस एक ही वीडियो में आपको कवर कराने वाले हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का अपना पहला क्वेश्चन, जो कि हमारा bhartiya Itihash के महाजनपद काल के चैप्टर से रिलेटेड है। देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन करें। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें से महाजनपद और उनकी राजधानी दी गई है। इनमें से एक ऑप्शन गलत है तो उसका चयन हमें करना है। देखते हैं कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए के साथ में। ऑप्शन ए इसका गलत ऑप्शन हो जाएगा। गांधार, गांधार क्या ये इसकी एक मथुरा जो गांधार की राजधानी मथुरा नहीं थी। वत्स की राजधानी कौशाम्बी हो जाएगी, कौशल की राजधानी श्रावस्ती हो जाएगी, सूरसेन की राजधानी मथुरा हो जाएगी और जो गांधार की राजधानी थी दोस्तों वो तक्षशिला थी। और इसमें क्या दिया गया है, गांधार की राजधानी इसमें मथुरा को दो दिया दे दिया गया, तो ये गलत ऑप्शन हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जहां तक्षशिला होना चाहिए था वहां पर इसकी राजधानी मथुरा को रख दिया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हर्यक वंश के किस शासक को कुणिक कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर क्या दोस्तों, इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन सी के साथ में। हर्यक वंश के अजातशत्रु को कुणिक के नाम से जाना जाता था। दोस्तों जो हमारा हर्यक वंश का अजातशत्रु शासक था उसको कुणिक के नाम से भी जाना जाता था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, अजातशत्रु। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस शासक ने गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना की थी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन बी के साथ में, उदयन ने। गंगा एवं सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र नामक नगर की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी हमारे उदयन ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शिशुनाग वंश का वह कौन सा शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया? उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी के साथ में, कालाशोक। कालाशोक क्या है? शिशुनाग वंश का वह शासक था जिसके समय में वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन किया गया था और उसे काकवर्ण के नाम से भी जाना जाता था। किसका, किसके शासनकाल में? कालाशोक के शासनकाल में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु हुई थी। तो ये किसने की थी? ऑप्शन सॉरी देखते हैं इसका राइट आंसर, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बेबीलीन में। 323 ईसा पूर्व में सिकंदर महान की मृत्यु कहाँ हुई थी दोस्तों? तो वो बेबीलीन में सिकंदर महान की मृत्यु 323 ईसा पूर्व में हुई थी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सिकंदर महान एवं पोरस पुरु की सेनाओं ने निम्नलिखित में से किस नदी के आमने सामने वाले तटों पर पड़ाव डाला हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी के साथ में, झेलम नदी के तटों पर इन्होंने पड़ाव डाला हुआ था। किसने? सिकंदर महान एवं पोरस पोरू की सेनाओं ने आमने सामने इन्होंने झेलम नदी के आमने सामने तटों पर पड़ाव डाला हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन हमारा, किस मृत भांड पॉटरी भारत में द्वितीय नगरीकरण शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक माना गया है? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर जाता दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में, उत्तरी काले पॉलिशकृत बर्तन को क्या माना गया है? ये मृत भांड पॉटरी भारत में द्वितीय नगरीकरण शहरीकरण के प्रारंभ का प्रतीक इनको माना गया है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को क्या कहा गया है? तो इसका राइट आंसर जाता दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, पाली ग्रंथों में गांव के मुखिया को भोजक या फिर ग्राम भोजक के नाम से जाना जाता था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उज्जैन का प्राचीन नाम था। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन ए के साथ में, अवंतिका। उज्जैन का प्राचीन नाम अवंतिका था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नंदवंश का संस्थापक कौन था? तो इसका राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए के साथ में, नंदवंश का संस्थापक महा सॉरी महापद्मनंद को माना जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नंदवंश का संस्थापक महापद्म नंद, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, ग्रीक यूनानी लेखकों द्वारा किसे अगनमीज जेंडरमीज कहा गया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी के साथ में, घनानंद को। घनानंद को ग्रीक या फिर यूनानी लेखकों द्वारा अग्नमीज या फिर जेंडरमीज कहा गया था। किसको? घनानंद को। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्राचीन भारत में पहला विदेशी आक्रमण किनके द्वारा किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, प्राचीन भारत में पहला आक्रमण ईरानियों द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण एवं पहला यूरोपीय आक्रमण किनके द्वारा किया गया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, यूनानियों द्वारा। प्राचीन भारत में दूसरा विदेशी आक्रमण और पहला यूरोपीय आक्रमण किसने किया था? तो ये यूनानियों के द्वारा किया गया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन है हमारा, ईरान के खमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत क्षत्रपी बनाया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी के साथ में, डेरियस या फिर दार, दाय, दायर बाहू फर्स्ट ने। ईरानी के खमनी वंश के डेरियस या फिर दायर बाहू फर्स्ट ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाइडे हाइडेस्पस या वितस्ता आधुनिक नाम झेलम का युद्ध 326 बीसी किन किन शासकों के बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, सिकंदर एवं पोरस के मध्य। हाई ये हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाइडेस्पस या वितस्ता आधुनिक नाम झेलम का युद्ध 326 बीसी किन किन शासकों के बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, सिकंदर एवं पोरस के मध्य हाई हाइडेस्पस या वितस्ता नामक युद्ध इनके बीच में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए के साथ में। सिकंदर ने भारत पर 326 ईसा पूर्व में आक्रमण किया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में आपके शासक दिए गए हैं दोस्तों, और सूची दो में हमारे क्या दिया गया है? सूची दो में हमारे वंश दिए गए हैं। तो इनको मिलान करना है दोस्तों, जल्दी से मिलाइए, कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा, जल्दी से टिक करो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी के साथ में। वो कैसे देख लेते हैं। ऑप्शन ए हमारा पहले से हो जाएगा, शासक हमारा कौन सा, बिंबिसार जो हमारा हर्यक वंश से संबंधित हो जाएगा। बी हमारा दो से जो हमारा काला शोक है वो हमारा शिशुनाग वंश से संबंधित है। और सी हमारा चौथे से हो जाएगा, सी हमारा महापद्मनंद, महापद्मनंद नंद वंश से संबंधित है। और बिंदुसार जो ये हमारे मौर्य वंश से संबंध रखते हैं, इसीलिए ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसको एक बार ध्यान से देख लीजिए, ये इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। सूची एक में महाजनपद दिए गए हैं और सूची दो में दोस्तों आपके आधुनिक क्षेत्र दिए गए हैं। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों, जल्दी से टिक करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है आपका ऑप्शन ए के साथ में। ऑप्शन ए, जैसे कि ए क्या हो गया हमारा, ए में हो जाएगा मगध। मगध किसके साथ हो जाएगा, मगध हो जाएगा हमारा पटना व गया जिले के साथ में। और बी हो जाएगा हमारा दूसरे के साथ, जे हमारा वत्स, वत्स किसके साथ, इलाहाबाद के साथ हो जाएगा। सी हमारा तीसरे के साथ हो जाएगा, सी बन जाएगा हमारा दोस्तों कौशल। कौशल क्या है, अवध के साथ हो जाएगा। और अवंती सूची, सॉरी अवंती जो है हमारा मालवा के साथ मेल हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, मगध की प्रथम राजधानी क्या थी, जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में। मगध की प्रथम राजधानी गिरिव्रज या फिर राजगृह को माना जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में, उदयन द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया था। किसके द्वारा? उदयन के द्वारा पाटलिपुत्र का चयन किया गया था राजधानी के रूप में। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है, तो ये कहाँ किस में उपलब्ध है? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, अंगुत्तर निकाय में। सोलह महाजनपदों की सूची अंगुत्तर निकाय में उपलब्ध है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, घनानंद। मगध का कौन सा राजा सिकंदर के समकालीन था? तो वो था हमारा घनानंद। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष किस सदी में हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी के साथ में, छठी सदी ईसा पूर्व में। प्रथम मगध साम्राज्य का उत्कर्ष जो हुआ था वो छठी सदी ईसा पूर्व में हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन हमारा, सिकंदर की भारत में सफलता के निम्न कारण थे। पहला है हमारा, भारत में तब कोई कैंट्रीय सत्ता नहीं थी। दूसरी है हमारा, उसकी सेना श्रेष्ठ प्रकार की थी। तीसरा है हमारा, उसे देशद्रोही भारतीय शासकों का सहयोग मिला। और चौथा है हमारा, वह एक अच्छा शासक था। तो इनमें से कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, ये सभी इसके सही ऑप्शन हो जाएंगे। सिकंदर की भारत में सफलता के कौन से कारण थे? तो ये सभी कारण थे सिकंदर के भारत में सफलता के लिए। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों सूची एक में हमारे राजा दिए गए हैं और सूची दो में हमारे राज्य दिए गए हैं। कौन सा राज्य किस राज्य से संबंध रखता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों जल्दी से इसका राइट आंसर टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन सी के साथ में। जैसे कि पहला राजा हो जाएगा हमारा प्रद्योत। प्रद्योत राजा किस राज्य से संबंध रखता है? तो ये रखता है हमारा मगध से, सॉरी अवंती से संबंध रखता है प्रद्योत। और दूसरा हमारा उदयन। उदयन किससे संबंध रखता है? उदयन रखता है दोस्तों हमारा वत्स से संबंध रखता है। तीसरा हमारा प्रसेनजीत। प्रसेनजीत किससे संबंध रखते हैं? ये हमारे कौशल राज्य से संबंध रखते हैं। और फिर हमारे चौथे कौन से हो जाएंगे? चौथे हो जाएंगे दोस्तों हमारे अजातशत्रु। अजातशत्रु किससे संबंध रखते हैं? तो ये हमारे मगध से संबंध रखते हैं। ऑप्शन सी इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अभिलेखीय साक्ष्य से प्रकट होता है कि नंद राजा के आदेश से एक नहर खोदी गई थी। तो ये कौन सा इसका राइट आंसर है दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन सी के साथ में, कलिंग में। कलिंग इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पहला ईरानी शासक जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था, तो वो कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी डेरियस। डेरियस वो शासक था जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन कर लिया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा डेरियस। पहला ईरानी शासक था डेरियस जिसने भारत के कुछ भाग को अपने अधीन किया था। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के राजा अजातशत्रु का किस गणराज्य के साथ युद्ध रहा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, वज्जी वैशाली। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मगध के राजा अजातशत्रु किस गणराज्य के साथ में इनका साथ युद्ध रहा था? वज्जी वैशाली के राजा के साथ में इनका युद्ध रहा था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन है हमारा, वज्जी संघ के विरुद्ध मगध राजा के किस शासक ने प्रथम बावार रथ मूसल, एक ऐसा रथ जिसमें गदा जैसा हथियार जुड़ा था तथा महाशिलाकंटक पत्थर फेंकने वाला एक युद्ध यंत्र नामक गुप्त हथियारों का प्रयोग किया था। तो ये किस राजा ने किया था दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन ए के साथ में, अजात शत्रु ने ऐसे यंत्र का प्रयोग, ऐसे या फिर ऐसे नामक हथियार का प्रयोग किया था। किसने? अजात शत्रु ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन है हमारा, नंदवंश का अंतिम सम्राट कौन था? तो नंदवंश का अंतिम सम्राट कौन था दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी के साथ में, नंदवंश का अंतिम सम्राट घनानंद को माना जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारत के सिक्कों मुद्रा का प्रचलन कब हुआ? भारत में सिक्कों या फिर मुद्रा का प्रचलन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी के साथ में, 600 ईसा पूर्व में भारत में सिक्कों या फिर मुद्रा का प्रचलन हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन हमारा, निम्न राजाओं पर विचार कीजिए। पहला है अजातशत्रु, दूसरा बिंदुसार और तीसरा है प्रसेनजीत। इनमें से कौन कौन बुद्ध के समकालीन थे? तो ये तीन राजा दिए गए हैं दोस्तों हमारे, इनमें से बताना है कि इनमें से कौन से राजा बुद्ध के समकालीन थे। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन सी के साथ में, पहला और तीसरा, अजातशत्रु और प्रसेनजीत, ये दोनों राजा बुद्ध के समकालीन थे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण क्या था? तो क्या कारण था बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, उत्तर प्रदेश और बिहार में व्यापक पैमाने पर लोहे का उद्योग। ये क्या था? ये बड़े राज्यों के उदय का मुख्य कारण माना जाता था। कब? छठी सदी ईसा पूर्व के दौरान। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को किस राज्य के राजा की चिकित्सा के लिए भेजा था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में, अवंती। मगध सम्राट बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को अवंती राज्य के राजा के चिकित्सा के लिए, मतलब इलाज के लिए भेजा था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन सी के साथ में, शिशुनाग ने, शिशुनाग शासक के राजा ने, सॉरी शिशुनाग ने अवंती को जीतकर मगध का हिस्सा बना दिया था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों आज की इस वीडियो में सभी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके महाजनपद काल से रिलेटेड हैं। तो इस क्वेश्चन, इस चैप्टर से आपके हर एग्जाम में आपके एक से दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक एक बार जरूर देखें। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, किस मगध सम्राट ने अंग का विलय अपने राज्य में कर लिया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिंबिसार ने मगध सम्राट के अंग, सॉरी बिंबिसार ने अंग का विलय अपने राज्य में किया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, शिशुनाग ने किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी के साथ में, काशी का। शिशुनाग ने काशी का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में किसने किया था? तो इसका राइट आंसर क्या दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी के साथ में अजातशत्रु। काशी और लिच्छवी का विलय मगध साम्राज्य में अजातशत्रु ने किया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, मगध साम्राज्य के बारे में कौन सही नहीं है? तो इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है मगध साम्राज्य के बारे में? जल्दी से टिक करके बताओ दोस्तों, ध्यान से पढ़ो और टिक करो जल्दी से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन डी के साथ में, इनमें से कोई नहीं। ये तो दोस्तों इन वाक्यों में से मगध साम्राज्य के लिए कोई सा भी कथन इनमें से सही नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन ए के साथ में, नंद का। सिकंदर के आक्रमण के समय उत्तर भारत पर कौन से राजवंश का शासक था? तो वो था नंद वंश का। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन, कौन सा एक ईसा पूर्व छठी सदी में प्रारंभ में भारत का सर्वाधिक गई थी शक्तिशाली नगर राज्य था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी के साथ में मगध। मगध साम्राज्य क्या था? यह सबसे शक्ति, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली नगर राज्य था। ऑप्शन कब? ये छठी ईसा पूर्व में। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन-कौन से भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में माना जाता है? तो हमारे ऑप्शन दिए गए हैं, देखते हैं। पहला है खरोष्टी लिपि का प्रचार, दूसरा है अभिलेख उत्कीर्ण करने की कला का प्रचार, तीसरा है ईरानियों की छत्रप प्रणाली का प्रचार, चौथा है घंटा आकार के गुंबज की कला का प्रचार और पांचवा है स्त्री अंग रक्षकों की नियुक्ति। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, जल्दी से टिक करो दोस्तों। तो इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन डी के साथ में, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा एवं पांचवा। ये सभी ऑप्शन क्या हो जाएंगे, भारत पर ईरानी आक्रमण के प्रभाव के रूप में माने जाते हैं। ये सभी ऑप्शन माने गए हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? तो इनमें से कौन सा जो सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन डी के साथ में, उसने भारत को यूनान की रियासत बनाया था। ये क्या हो जाएगा, ये सिकंदर के आक्रमण का प्रभाव नहीं था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, निम्नलिखित में से किस राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी? तो किस राज्य में नहीं थी गणतंत्रात्मक व्यवस्था? तो इसका राइट आंसर जाता दोस्तों हमारा ऑप्शन डी के साथ में, मगध साम्राज्य में गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था नहीं थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से किसे सैन्य नियमित और स्थानीय सेना रखने वाला कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन ए के साथ में, बिंबिसार। बिंबिसार को नियमित और स्थानीय सेना रखने वाला कहा जाता था। क्या? सैन्य मतलब कि नियमित और स्थानीय सेना रखने वाला। देखते हैं अगला क्वेश्चन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से किसे अग्रसेन भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था? तो दोस्तों किसे कहा जाता है भयानक स्वामी, भयानक सेना का स्वामी? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए महापद्म नंद। महापद्म नंद को अग्रसेन मतलब कि भयानक सेना का स्वामी कहा जाता था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, डेरियस दायरबाहु फर्स्ट ने 516 बीसी में सिंधु के तट पर तट पर सॉरी तटवर्ती भूभाग को जीतकर उसे ईरान का बीसवां क्षत्रपी प्रांत बनाया। उसने कितना राजस्व प्राप्त सॉरी उससे कितना राजस्व प्राप्त होता था? तो कितना राजस्व प्राप्त हुआ उससे दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन ए के साथ में 360 टैलेंट। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन सिकंदर के साथ भारत आने वाला इतिहासकार नहीं था? तो इनमें से कौन सा इतिहासकार नहीं है जो सिकंदर के साथ भारत नहीं आया था? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन डी के साथ में, हेरोडोटस। हेरोडोटस जो हमारे थे ये सिकंदर के साथ भारत आने वाले इतिहासकार नहीं थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नियार्कस, एनासिक्रिटियस, एरिस्टोबुलस, ये सभी कौन थे? ये सिकंदर के साथ भारत आने वाले इतिहासकार माने गए हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा हेरोडोटस को, ये सिकंदर के साथ भारत आने वाले इतिहासकार नहीं थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालक को कहा जाता था। तो महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालक को क्या कहा जाता था दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रेष्ठीन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। महाजनपद काल में श्रेणियों के संचालक को श्रेष्ठीन कहा जाता था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है हमारा, गृहपति का अर्थ है। तो गृहपति का अर्थ क्या होता है दोस्तों? इसका राइट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन ए के साथ में। गृहपति का अर्थ होता है धनी किसान। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन हो जाएगा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है दोस्तों। तो देख लीजिए, इसको वीडियो को पॉज करके देखिए जल्दी से और इसका राइट आंसर बताइए कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित करने पर कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा। जल्दी से टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए के साथ में। दोस्तों आप आसानी आराम से इसको वीडियो को पॉज करके इसको मैच कर लीजिएगा, अगर मैं ज़्यादा टाइम लूँगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो देखते हैं हम अपना अगला क्वेश्चन, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा मारा गया? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी के साथ में, अजातशत्रु। अजातशत्रु कौन था? अजातशत्रु मगध का एक प्रारंभिक शासक था जिसने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या कर दी थी और इसी कारणवश इसके पुत्र ने अपने पुत्र, जो अजातशत्रु का पुत्र था, इसी के पुत्र ने इसकी हत्या भी कर दी थी। ऑप्शन बी इसका उत्तर हो जाएगा अजातशत्रु। अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या की और अजातशत्रु के बेटे ने अजातशत्रु की हत्या की। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? विश्व का पहला गणतंत्र विश्व जो वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो इसका राइट आंसर जाता दोस्तों हमारा ऑप्शन डी के साथ में, लिच्छवी के द्वारा। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में लिच्छवी के द्वारा स्थापित किया गया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। सूची एक में महाजनपद दिए गए हैं और सूची दो में हमारी उनकी राजधानियां दी गई हैं। किस महाजनपद की कौन सी राजधानी है ये आपको इसमें सुमेलित करना है। तो दोस्तों देखते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी के साथ में। आप इसको वीडियो को पॉज करके मैच कर लेना कि कौन सी राजधानी किस महाजनपद से मेल खाती है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं हम अपना अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? निम्न में से कौन सा बौद्ध ग्रंथ है जो सोलह महाजनपदों का उल्लेख करता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन ए के साथ में, अंगुत्तर निकाय। अंगुत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अंगुत्तर निकाय क्या है? यह एक बौद्ध ग्रंथ है जिसमें सोलह महाजनपदों का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रहा? तो इनमें से कौन सी है जो मगध साम्राज्य की राजधानी नहीं रही है? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में राजगृह। राजगृह जो ये हमारी कभी भी मगध साम्राज्य के रूप में राजधानी के रूप में नहीं रही है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, ईरान के खमनी वंश के किस शासक ने भारतीय भूभाग को जीतने के बाद उसे फारस साम्राज्य का बीसवां प्रांत बनाया? तो किसने बनाया था ये? तो इसका राइट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन बी के साथ में डेरियस दार दार दारेबाहू फर्स्ट ने। ईरानी ईरानी के खमनी वंश के शासक थे हमारे डेरियस या फिर दारेबाहू फर्स्ट। इन्होंने क्या किया था? भारतीय भूभाग को जीतने के बाद फारस साम्राज्य का इस वो बीसवां प्रांत इन्होंने बनाया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाई डैश हाईडेस्पस या वितस्ता आधुनिक नाम झेलम का युद्ध 326 बीसी में किन किन शासकों के बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सिकंदर एवं पोरस के मध्य हाइडेस्पस या वितस्ता का आधुनिक युद्ध 326 बीसी में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए के साथ में 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऑप्शन सूची एक को सूची दो से मिलाना है। सूची एक में कुछ शासक दिए गए हैं और सूची दो में हमारे वंश दिए गए हैं। कि कौन सा शासक किस वंश से संबंधित रखता है ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी के साथ में जाता है। इस वीडियो को पॉज करके शासक और वंश को आप मिलान करिए, आप देखिए कि कौन सा शासक का संबंध किस वंश से है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में जितने भी महत्वपूर्ण आपके महाजनपद काल से बनते थे वो सभी क्वेश्चन आपको इस वीडियो में कवर कराए हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।